Hello everyone, this is Siddhesh sir from Global Science Academy. आज हम लोग स्टडी करने वाले हैं फ्लूइड मैकेनिक्स के अंदर आने वाले Archimedes Principle के बारे में। जैसे कि काफ़ी सारे लोग Archimedes Principle के बारे में जानते हैं, बट एक्चुअल में देखा जाए तो आई पर्सनली फाउंड कि Archimedes Principle दिखने के लिए इनिशियली बहुत सिंपल है, लेकिन उसके अंदर समझने लायक चीज़ें बहुत ज़्यादा ट्रिकी हैं। तो आज हम इस लेक्चर में उस ट्रिक को क्लियर करने की कोशिश करेंगे, जिसको जाने से पहले मैं आपको बता दूँ कि Archimedes Principle जो है वो फ्लूइड मैकेनिक्स का पार्ट है। Now what is fluid mechanics? Fluid mechanics actual में फ्लूइड और उसके ओरिएंटेशंस, उसके इफेक्ट्स, इसके बारे में जो स्टडी होता है फिजिक्स का, उसका एक पार्ट है। सो, आज हम फ्लूइड मैकेनिक्स के अंदर आने वाला Archimedes Principle, जो one of the pioneer principles माना जाता है, सबसे पहला प्रिंसिपल माना जाता है जनरली, उसके बारे में स्टडी करेंगे। काफ़ी सारे लोगों ने आर्किमिडीज के बारे में एक चीज़ सुनी होगी, उसकी यूरेका वाली हिस्ट्री या फिर यूरेका वाली थियरी। शायद आप लोग को पता होगा कि एक्चुअल में क्या होता कि वो जो सिसिली में जहाँ पर वो रहते थे, वहाँ पर जो किंग थे उन्होंने उनको एक काम दिया था कि एक काम करो, ये जो मुकुट है उसके अंदर कितना एडल्ट्रेशन है, एडल्ट्रेशन मतलब हम बोलते हैं कि जिसके अंदर मिलावट है, तो इस मुकुट में कितना मिलावट है और कितना ओरिजिनल सोना है वो आप फाइंड आउट करके दिखा दो। अब आर्किमिडीज ने ले लिया अपने मन पे और आर्किमिडीज ने ढूंढना शुरू कर दिया। उसको पता नहीं चल रहा था कि इसको कैसे फाइंड आउट कर। एक बार बाथ टब में जब वो बैठे थे तब उनको याद आया और वो चिल्लाते चिल्लाते आगे आ गए कि यूरेका यूरेका। यूरेका का मतलब होता है कि आई गॉट इट, मुझे मिल गया, मुझे आंसर मिल गया। लेकिन उन्हें ये पता नहीं था कि वो डायरेक्टली बाथ टब से उठ के आ गए थे और उन्हें पता भी नहीं था कि वो कपड़े पहनना भूल गए थे। तो ये एक स्टोरी है, एक थियरी है जिसके बारे में हम हमें पता है कि ये यूरेका की थियरी क्या है आर्किमिडीज की। बट ये आर्किमिडीज का जो प्रिंसिपल है वो इतना ज़बरदस्त प्रिंसिपल है, आज से तकरीबन 2200 साल पहले बनाया हुआ ये प्रिंसिपल आज भी इसको कोई गलत साबित नहीं कर पाया। और इसी के बेसिस पे हम जितने शिप्स वगैरह जो देखते हैं जो जनरली फ्लोट करते हैं, इन शॉर्ट floatation की जितनी भी थियरी है वो सब कुछ डिपेंड करती है Archimedes Principle पे। तो आज हम इस लेक्चर में उसको कंसेप्चुअली स्टडी भी करेंगे और उसके कुछ सम्स भी स्टडी करेंगे। सो आप अपडेटेड रहिए लेक्चर्स के साथ। अब फिलहाल आपको जो स्क्रीन पे सामने दिख रहा है वो Archimedes Principle का बेसिक है। जैसे कि अभी फिलहाल के लिए आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पर ये एक ब्लॉक है और फिलहाल इस ब्लॉक का जो वेट है वो यहाँ पर आपको दिख रहा है कि वो सेवन एल बी है। तो ये एल बी जो होता है वो एक यूनिट होता है वेट गिनने का। जनरली हम लोग केजी में या फिर न्यूटन में गिनते हैं। एल बी भी एक टाइप का यूनिट होता है जो हम जनरली गिनते हैं। तो फिलहाल के लिए अगर सपोज इसका वेट जो है वो सेवन एल बी है, अगर हम इसे पानी में या फिर जो भी लिक्विड है फिलहाल के लिए अगर उसके अंदर अगर इमर्स करते हैं, जैसे कि आपको इस डायग्राम में दिख रहा है सेकंड डायग्राम में, तो आपको पता चलेगा कि जैसे इसे हमने इमर्स किया, सो इमर्स करने से पहले यहाँ पर अगर आप देखो तो ऑलरेडी जो वाटर है वो एक सर्टन लेवल तक पहुँच गया था। अगर वो उससे भी ऊपर जाए तो यहाँ से पानी नीचे गिरना शुरू हो जाएगा, करेक्ट। सो हुआ क्या कि जब हमने ये वेट को लिक्विड के अंदर डाल दिया तो आहिस्ते आहिस्ते, जैसे कि आपको पता है कि पानी ऊपर आएगा, और जब ये पानी ऊपर आएगा सो इन दैट केस अब होगा यूँ कि जैसे ही वो पानी ऊपर की तरफ आएगा सो वेट अंदर जाने से अब ये पानी नीचे गिरेगा, करेक्ट। और जब आप वेट अब गिनते हो तो अब जो मशीन आपको वेट दिखाती है वो होगा फोर के जी सपोज। तो सर पहले सेवन के जी था, अब फोर के जी हुआ है, तो ये थ्री के जी कहाँ गया? एग्जैक्टली अब हमें ये समझना चाहिए कि ये थ्री के जी जो बैलेंस वेट है या फिर जो बचा हुआ जो माइनस करने के बाद जो वेट आता है उतना upthrust मिला हुआ है। ये जो आप देख रहे हो थ्री एल बी लिखा हुआ है, ये upthrust है। इन शॉर्ट कोई भी बॉडी जब किसी लिक्विड के अंदर जाती है तो लिक्विड उसके ऊपर एक फोर्स देता है जिसे बोलते हैं upthrust फोर्स, या फिर उसी को एक और नाम है जिसे बोलते हैं बायोन्सी फोर्स। इसका मतलब है कि अब इस डायग्राम से हमने ये सीखा है कि अगर कोई भी बॉडी अगर किसी लिक्विड में जाती है तो उसके वेट में जितना भी डिफरेंस आएगा उतना लिक्विड वो डिस्प्लेस करेगा, उतने वेट का लिक्विड वो डिस्प्लेस करेगा। जैसे आपको दिख रहा है कि सात किलो था पहले, अब चार किलो है, मतलब तीन किलो का डिफरेंस है, या सॉरी तीन एल बी का डिफरेंस है। तो वो जो थ्री एल बीज है उतना पानी तो बाहर पॉट में गिरा हुआ है, फिर वो जो बाउल है उसके अंदर गिरा हुआ है, और यही जो है वो Archimedes Principle का बेस है। सो इन शॉर्ट इस डायग्राम से हमें ये समझ में आ गया है that the difference in the weight in vacuum and liquid is equal to the upthrust on the body. ये अब हमने स्टडी किया हुआ है। अब इसके बाद हम नेक्स्ट स्लाइड की तरफ जाएंगे जहां पर मैं आपको इसके सारे फॉर्मूले के बारे में बताऊंगा। So just pay attention. अब हम इस स्लाइड पे आए हैं जहां पर मैंने लिखा हुआ है, आप अगर देख पा रहे हो, it is Archimedes principle. Archimedes principle में जहां पर आपको ये डायग्राम अब जो नजर आ रही है तो उसका आपको दिख रहा होगा कि जो वेट है लिक्विड या, या फिर उस बॉडी का जो वेट है वो तो डाउनवर्ड रहेगा, वो उसे नीचे लाने की कोशिश करेगा, बट the same time उस बॉडी पे एक upthrust फोर्स आएगा जिसको हमने नाम दिया है बायोन्सी फोर्स। और ये बायोन्सी फोर्स कितना होगा? यस एग्जैक्टली, थोड़ी देर पहले जो हमने किया था कि डिफरेंस इन द वेट जितना होगा उतना इसका क्या होगा, बायोन्सी होगा, करेक्ट। अगर ऐसा ही है सो कुछ इक्वेशंस हमें समझने हैं। तो सबसे पहला इक्वेशन है यहां पर अगर आप देख रहे हो, it is buoyant force, that is buoyancy force is equal to weight of the liquid displaced. जितना लिक्विड डिस्प्लेस हुआ है उतने लिक्विड का अगर आप वजन गिनते हो तो वो आपका बायोन्सी फोर्स है। अब अगर ऐसा ही है सो फिर हम ये समझ सकते हैं कि बायोन्सी फोर्स जो आपको नजर आ रहा है यहां पर, so that buoyancy force is nothing but what is force? It is a weight of the liquid displaced. If it is a weight of the liquid displaced, weight का फॉर्मूला होता है mass into gravity. Mass into gravity मतलब अब मास किसका, डिस्प्लेस कौन हुआ है, लिक्विड डिस्प्लेस हुआ है। अगर लिक्विड डिस्प्लेस हुआ है तो मास भी लिक्विड का ही होगा। इनटू ग्रेविटी, जिस प्लेनेट पे आप हो वहां की ग्रेविटी आप ले लो, या फिर जिस कंडीशन में आप हो, हाइट पे हो, डेप्थ पे हो, जहां पर भी हो, आपको पता है ग्रेविटेशन के लेक्चर में हमने सीखा था कि ग्रेविटी चेंज होती है। सो आप जहां पर भी हो वहां जो भी ग्रेविटी है वो आप ले लो।
अब थोड़ा आगे बढ़ते हैं। जैसे हमें पता है कि डेंसिटी का जो इक्वेशन होता है, density is equal to mass divided by volume. So अगर डेंसिटी है mass upon volume, so mass is density into volume. So mass of the liquid is density of the liquid into volume of the liquid, जैसे कि आपको आगे दिख रहा है, into gravity. So in short buoyant force का फॉर्मूला हो जाएगा रो वी जी। क्या हो जाएगा? रो वी जी, जिसे आपको ध्यान रखना है। सो याद रखिए, बायोन्ट फोर्स मतलब weight of the liquid displaced, मतलब rho V g of the liquid, that is rho L V L G, याद रखना इसे। अब जो दूसरा इक्वेशन है ये बहुत ही जबरदस्त है, इसको भी आपको समझना है। So just pay attention. Volume of the object inside the liquid is equal to volume of the liquid displaced. Generally आप देखते हैं कि कभी-कभी कुछ जो चीजें होती है वो पूरी तरीके से डूब जाती है अंदर, मतलब उसका तो पूरा का पूरा वॉल्यूम अंदर है, तो फिर उतना ही वॉल्यूम लिक्विड ने डिस्प्लेस भी किया। लेकिन कभी-कभी हम देखते हैं कि कोई प्लास्टिक का बॉल है हल्का सा कोई, अगर वो हम पानी पे डालते हैं तो जैसे हम उसको पानी पे डालते हैं वो ज़्यादा डेप्थ में नहीं जाता, वो ऊपर ऊपर ही तैरता है, उसका थोड़ा सा ही हिस्सा पानी के अंदर होता है। सो अगर हम प्लास्टिक के बॉल का एग्जाम्पल लेते हैं, सपोज हमारे पास कोई प्लास्टिक का बॉल है, ठीक है, सो वो प्लास्टिक का बॉल जो होगा वो जनरली ऐसे होता है, पानी पे ऐसे तैरता है। इन शॉर्ट इसमें क्या होगा कि ये जो इतना सा हिस्सा आप देख पा रहे हो, इतना ही पानी के अंदर है, इतना ही वॉल्यूम पानी के अंदर है, सो मतलब सिर्फ उतने ही वॉल्यूम का पानी डिस्प्लेस होगा सिर्फ। ये है हमारे Archimedes Principle का सेकेंड इंपॉर्टेंट इक्वेशन। अगर सपोज कोई बॉडी ऐसे फ्लोट हो रही है लाइक दिस सपोज, तो कितना वॉल्यूम इनसाइड है? इतना वॉल्यूम इनसाइड है एग्जैक्टली जितना आप देख पा रहे हो इतना वॉल्यूम इनसाइड है, फिर उतना ही लिक्विड जो है वॉल्यूम डिस्प्लेस करेगा। सो, इसका मतलब है ये हो गया आर्किमिडीज का प्रिंसिपल का सेकेंड इक्वेशन, करेक्ट है। अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, third equation, what is weight of the liquid displaced. जैसे मैंने आपको बताया था, weight of the liquid displaced is equal to weight of the object in vacuum minus weight of the object in liquid. So थोड़ी देर पहले एक एग्जांपल देखा था हमने, वैक्यूम में उसका सात एल बी वेट था, लेकिन वही लिक्विड में जाने के बाद चार एल बी था। सो जो डिफरेंस आएगा वो थ्री एल बी, उतना वेट ऑफ लिक्विड तो डिस्प्लेस हो गया एग्जैक्टली। सो ये चीज हमको समझनी है। अगर सपोज बाई चांस आपकी बॉडी जब अंदर जा रही है किसी लिक्विड के अंदर, अगर उस बॉडी का पूरा वॉल्यूम लिक्विड के अंदर ही है, जैसे कि अगर जैसे आपको दिख रहा है फिलहाल ये जो बॉडी है डायग्राम में, पूरा बॉडी लिक्विड के अंदर है, मतलब उस वक्त volume of object inside liquid, मतलब पूरा ही volume is equal to volume of liquid displaced. मतलब जब ऐसी कंडीशन आएगी तब जब आपको वॉल्यूम ऑफ लिक्विड डिस्प्लेस, यहां पर जो आप देख रहे हो, जस्ट पे अटेंशन, ये जो पॉइंट है वॉल्यूम ऑफ लिक्विड डिस्प्लेस्ड, उस वक्त आपने बॉडी का वॉल्यूम भी रख दिया तो भी चलेगा, because volume of liquid displaced is volume of object inside the liquid. तो ऑब्जेक्ट का वॉल्यूम भी जो अंदर है लिक्विड के वो चलेगा। अगर फ्लोटेशन की ऐसी कंडीशन आ जाती है जैसे कि अभी मैं दिखा रहा हूं, तो उस वक्त जो वॉल्यूम ऑफ लिक्विड डिस्प्लेस आपको लेना है वो सिर्फ इनसाइड वाला वॉल्यूम लेना है। ये आपको ध्यान रखना है। Archimedes Principle की ये तीनों चीज़ें बहुत ज़रूरी है। जैसे आप इन चीज़ों को समझने की कोशिश करते हो, फिर हम थोड़ा और आगे बढ़ते हैं इस कॉन्सेप्ट में कि सर फिर, अ, ये जो कभी-कभी होता है, हम ऐसे बोलते हैं कि लिक्विड से ज़्यादा डेंसिटी अगर बॉडी की है तो बॉडी डूब जाएगी, लिक्विड से अगर कम डेंसिटी है कि बॉडी की तो वो तैर जाएगी, या फिर लिक्विड की जितना ही अगर डेंसिटी है बॉडी का सपोज तो वो जस्ट सरफेस के पास तैरेगी। तो ये सारी चीज़ें कैसे होती है, ये क्वेश्चन होता है। और अगर ये क्वेश्चन है तो इसका आंसर हम देखेंगे, जस्ट पे अटेंशन। सो अब आपके सामने थ्री केसेस हैं डायग्राम में। First case is a floating body, जैसे कि आपको दिख रहा है यहाँ पर, यहाँ पर ये कंडीशन, अ फ्लोटिंग बॉडी। अब इस फ्लोटिंग बॉडी में नीचे लिखा हुआ है that the weight less than the fluid it displaces, मतलब बॉडी का वेट फ्लूइड जितना डिस्प्लेस हुआ है उसके वेट से कम है। इन शॉर्ट फ्लूइड कितना डिस्प्लेस होता है वो इससे दिखाया जाता है एग्जैक्टली बायोन्सी से, और वेट जो है वो तो बॉडी का वेट है, करेक्ट। इसका मतलब है लिक्विड का जो वेट है वो ज़्यादा डिस्प्लेस हो गया, मतलब ज़्यादा लिक्विड डिस्प्लेस हो गया, ज़्यादा वेट डिस्प्लेस हो गया है लिक्विड का, और लेकिन बॉडी का वेट कम है। तो ऑब्वियसली आप समझ सकते हो कि अगर ऊपर का फोर्स अगर ज़्यादा है और ये बॉडी का वेट का फोर्स अगर कम है तो बॉडी नीचे थोड़ी जाएगी, बॉडी तो ऊपर ही फ्लोट होगी। यही होता है अगर सपोज आप कोई प्लास्टिक का बॉल है, उसको अगर आप इमेजिन करते हैं कि, अ, इस तरीके से अंदर अगर आप प्रेस कर देते हो हाथ से और दबा देते हो, और जैसे आप उसको छोड़ दोगे वो फिर ऊपर की तरफ राइज करेगा, वो फिर ऊपर की तरफ जाएगा। क्यों? क्योंकि उसका जो वेट है उसके मुकाबले उसके ऊपर आने वाला बायोन्सी फोर्स जो है वो ज़्यादा है, ठीक है। अब ये कैसे होता है इसके बारे में हम देखते हैं। Because जे जो फ्लोटिंग बॉडीज होती है, अब जैसे कि आपको पता है कि उनकी डेंसिटी जो होती है वो लिक्विड से कम होती है। अब इसकी डेंसिटी कम हो रही है, मतलब आप देखिए सबसे पहले जो लिखा गया है इन पॉइंट्स के ऊपर हम ध्यान देते हैं, just pay attention. Density of body is less than density of liquid. But आपको जैसे कि पता है कि डेंसिटी जो है, ठीक है, अगर मैं उसको दोनों तरफ वॉल्यूम और ग्रेविटी से अगर मल्टीप्लाई कर देता हूँ, so volume into gravity, volume into gravity अगर मल्टीप्लाई हो गया, so density of body into volume is nothing but mass, because आपको जैसे कि पता है density into volume is mass, so that will become mass of the body. अब density into liquid into volume, density of liquid into volume, वो क्या हो जाएगा, mass of the liquid, exactly. अब मास इंटू ग्रेविटी क्या होता है, वेट। सो यहाँ पर वेट आ गया, मास इंटू ग्रेविटी, लेकिन ये लिक्विड का है, सो फिर लिक्विड का वेट जो डिस्प्लेस हुआ है जो कि है बायोन्सी, सो यहाँ पर वेट जो है वो बायोन्सी से कम हो गया। अगर वेट बायोन्सी से कम है, मतलब बायोन्सी ज़्यादा है, तो ऊपर का फोर्स ज़्यादा है, तो बॉडी फ्लोट करेगा। It is very simple.
सेकेंड केस की अगर हम बात करते हैं, सपोज पानी में लोखंड डाल दिया आपने, मतलब आयरन डाल दिया, ठीक है, अगर पानी में आपने आयरन डाल दिया, सो ऐसे केस में आयरन का डेंसिटी जो होता है, बॉडी का जो डेंसिटी है वो ज़्यादा है लिक्विड से। सो यहाँ पर कंडीशन बनेगा that the density of the body is more than density of the liquid. वापस हम वॉल्यूम और ग्रेविटी से मल्टीप्लाई कर देंगे, और जैसे हम वॉल्यूम और ग्रेविटी से मल्टीप्लाई करेंगे वैसे ही क्या हो जाएगा, ये कंडीशन आएगी, because density into volume same condition, exact same condition वहाँ का। अब इस केस में आपका जो वेट है वो बायोन्सी से ज़्यादा है, मतलब बॉडी पे आने वाला डाउनवर्ड फोर्स जो है वो बॉडी पे आने वाले अपवर्ड फोर्स के मुकाबले ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है, तो बॉडी ऑब्वियसली सिंक करेगी, नीचे की तरफ जाएगी। So it's very simple again. अब जो तीसरा डायग्राम है उसके नीचे जो मैंने एक्सप्लेनेशन दिया है वो बहुत ज़रूरी है। थर्ड, कि अगर सर दोनों का भी, मतलब बॉडी का भी और लिक्विड का भी, दोनों का भी अगर डेंसिटी मैच हो गया सपोज, तो क्या होगा? सो बस इक्वल टू साइन है, density of body equal to density of liquid, तो एट द एंड आएगा weight of the body is equal to buoyancy of from the liquid. और इस केस में ऊपर से आने वाला फोर्स और नीचे से आने वाला फोर्स जब सेम हो जाते हैं तो हमने सीखा था कि इसको बोलते हैं इक्विलिब्रियम, मतलब उस जगह पे जाके बॉडी रुकेगी, करेक्ट, उस जगह पे बॉडी जाके रुकेगी, करेक्ट। अब एक और छोटा सा कॉन्सेप्ट समझाता हूं मैं, जस्ट पे अटेंशन। सपोज <clears throat> एक कोई तैरने वाली बॉडी, जैसे कि आपको पहले डायग्राम में दिख रहा है, जब आप इसका पूरा वॉल्यूम पानी के अंदर दबा देते हो लाइक दिस, आपने प्रेस कर दिया इस बॉडी को अंदर की तरफ, हालांकि वो तैरने वाले कि फिर भी आपने प्रेशर लगा के, फोर्स लगा के उसको प्रेस कर दिया है। सो होगा क्या, प्रेस करने के बाद अब पूरी बॉडी अंदर है, मतलब बॉडी का वॉल्यूम और यहां पर लिक्विड का वॉल्यूम वी वी सेम है। उस केस में आपका बायोन्सी ज्यादा है, बायोन्सी ज्यादा है मतलब वो उस बॉडी को ऊपर तक पुश करेगा तब तक जब तक वो इस कंडीशन में नहीं आती। Just pay attention, this is very important. जब आपकी बॉडी तैर रही है लेकिन फिर भी अगर आप प्रेशर लगा के अंदर की तरफ डाल देते हो तो उसके वजह से उसका बायोन्सी फोर्स उस पर ज़्यादा आ रहा है और वो उसको ऊपर ऊपर ढकेलेगा, लेकिन कब तक ढकेलेगा? तब तक जब तक वो इस कंडीशन में नहीं आता, जैसे अभी फिलहाल के लिए आपको डायग्राम में दिख रहा है। इस कंडीशन को हम बोलेंगे इक्विलिब्रियम कंडीशन। क्या बोलेंगे इसे? Equilibrium condition. इस वक्त जो आपको दिख रहा है ये जो वॉल्यूम है जितना अंदर है उतने वॉल्यूम का लिक्विड जो है अब यहां से डिस्प्लेस होगा और फिर ये बॉडी इक्विलिब्रियम में जाएगी, तब जाके ये बॉडी रुकेगा। उस वक्त आप बोल सकते हो कि ये कंडीशन हो जाएगी इक्विलिब्रियम की, बट प्रोवाइडेड इस वक्त जैसे कि आपको पता है ये वॉल्यूम जो यहाँ पर है और ये वॉल्यूम, इस वक्त आपको इस पर ध्यान देना पड़ेगा। इस वक्त जो वॉल्यूम है दोनों तरफ वो सिर्फ और सिर्फ जो इनसाइड वॉल्यूम है उतने ही होंगे, जो कि मैंने आपको पहले ही बताया था। Second body no issues, third body no issues, पूरे वॉल्यूम जो है बॉडी के अंदर ही है लिक्विड के, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन ये जो पहला केस है, जितना वॉल्यूम लिक्विड के, सॉरी बॉडी का लिक्विड के अंदर होगा, आपको उतना ही वॉल्यूम यहाँ पर कंसिडर करना होगा, ये आपको ध्यान रखना है। सो, ऐसे जो भी, भी सम्स आएंगे उस वक्त आपको इस चीज़ को ध्यान रखना है। ये हम देखेंगे आगे जब हम सम सॉल्व करेंगे उस वक्त हम देखेंगे इसको। ओके, सो अब हम इसके कुछ सम्स के ऊपर जाते हैं जिसकी वजह से आपको समझेगा कि ये पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट किस तरीके से चलता है। सो जस्ट पे अटेंशन। जैसे कि अब आपको ये सामने सम दिख रहा है, ये एक्चुअल में नीट का सम है, तो हम इसके ऊपर प्रॉपरली ध्यान देंगे। Just pay attention. An iceberg of density 900 kilogram per metre cube, actual में मीटर क्यूब है, वहां पर मीटर लिखा हुआ है, is floating in water of density 1000 kilogram per metre cube. The percentage of volume of ice cube outside the water is. In short ये क्वेश्चन ये बोल रहा है कि जैसे कि आपको डायग्राम में दिख रहा होगा वहां पर एक आइसबर्ग है जिसका थोड़ा सा हिस्सा हमें ऊपर नजर आ रहा है, लेकिन एक्चुअल में पूरा का पूरा जो मेन हिस्सा है वो तो अंदर ही है। सो ये जो आइसबर्ग है उसका टोटल कितना वॉल्यूम जो है वो ऊपर की तरफ है, मतलब कितना आउटसाइड वाटर है ये पूछा गया। जनरली हम जब देखते हैं मूवीज में वगैरह या फिर अगर कोई गया होगा आइसबर्ग्स देखने के लिए तो ऐसे लगता है यार ये तो बहुत छोटा सा है, ये तो पानी के ऊपर छोटा सा ये नजर आ रहा है, लेकिन एक्चुअल में जो बड़ा मास है या फिर बड़ा वॉल्यूम जो है वो तो पानी के अंदर होता है। टाइटैनिक तो सबने ही देखा है, टाइटैनिक देखा उसके अंदर सबको पता है कि एक्चुअल में वो लगा था उन लोगों को कि ये छोटा सा ही होगा आइसबर्ग, हम लोग तो इसको ऐसे कट मार के निकल जाएंगे, लेकिन उसका टोटल वेट बहुत ज़्यादा था बिकॉज मेजर जो वॉल्यूम था वो अंदर था पानी के। ये उनको समझ में नहीं आया शायद, और फिर हो गया कि टाइटैनिक डूब गई। लेकिन अब हमको पता है, हम यहाँ से समझेंगे इसे अच्छे से। जस्ट देखिए आप कि अगर फिलहाल हम देख रहे हैं, भले कितना भी वॉल्यूम अंदर हो कितना भी ऊपर है, लेकिन वो बॉडी फिलहाल स्टेबल है वहाँ पर, मतलब अब वो इन जो है वो इक्विलिब्रियम कंडीशन है। So weight of equilibrium condition का कंडीशन होता है कि वेट और बायोन्सी दोनों सेम होते हैं। सो आइसबर्ग का weight W I is equal to buoyancy due to water B W. But weight का formula mass into gravity, that is density into volume into gravity, वो तो हमें पता है। So density of iceberg into volume of the iceberg into gravity is equal to density of water into volume that is inside. Iceberg का सिर्फ उतना ही वॉल्यूम हमें लेना है जो लिक्विड के इनसाइड है। ये मैंने आपको लास्ट केस में भी बताया था, लास्ट स्लाइड में भी बताया था कि जब ऐसी कंडीशन आती है कि हल्का थोड़ा ऊपर फ्लोट है, नीचे की तरफ भी थोड़ा सा कुछ है बॉडी, सो बायोन्सी के वक्त उतना ही लिक्विड वॉल्यूम का या फिर वॉल्यूम का लिक्विड डिस्प्लेस होता है जितना इनसाइड है। सो उतना आपको ध्यान रखना है इस सब में सिर्फ इनटू ग्रेविटी। अब अगर ऐसा ही है तो ग्रेविटी और ग्रेविटी तो दोनों तरफ सेम ही है, सो ग्रेविटी तो कैंसिल हो जाएगा। अब आएगा V inside by V is equal to density of ice divide by density of water, जो कि वैल्यूज हम डाल देंगे यहाँ पर 900 बाय 1000, जो कि बन जाएगा 90 बाय 100। अब यहाँ पर हम एक थोड़ी सी ट्रिक लगाएंगे कि if V inside by V is 90 by 100, मतलब टोटल 100 वॉल्यूम में से इनसाइड जो है वो 90 है।
मतलब 90% तो अंदर ही है, तो आउटसाइड कितना होगा? एग्जैक्टली आउटसाइड जो होगा वो 10% होगा। यहीं पर सम खत्म हो गया, यहीं पर आपका जो आंसर आ गया वो सी आ गया। अगर आप अलग-अलग बुक्स में इसका सोल्यूशन देखो या फिर अलग-अलग साइट्स पे इसका सोल्यूशन देखो तो बहुत लेंदी मिलेगा आपको, इसकी डेंसिटी, उसकी वॉल्यूम डेंसिटी सब माइनस करके वगैरह लिया हुआ। लेकिन हम यहाँ पर एक छोटा सा ट्रिक लगा देंगे, हम इनसाइड वॉल्यूम का परसेंटेज निकालेंगे और हमें आउटसाइड का मिल जाएगा, बस। तो हमारा सम यहीं पर खत्म हो गया और इसका आंसर है सी। अब हम जो अगला सम देखेंगे वो थोड़ा नेक्स्ट लेवल का रहेगा, सो हम उसके ऊपर आप अपडेटेड रहिए। अब हम आगे इस सम पे, यहाँ पर अगर हम देखते हैं कि ये जो एक सम है कि अ लॉग ऑफ वुड, मतलब एक ब्लॉक ऑफ वुड जो भी है, ऑफ मास 120 केजी फ्लोट्स इन वाटर, तो ये पानी में फ्लोट कर रहा है। The weight that can be put on the raft to make it just sink should be, density of wood is 600 kilogram per metre cube. ठीक है, इन शॉर्ट क्या है कि एक वुडन ब्लॉक था जो कि जनरली तैरता है, ठीक है, तो वो जनरली अगर आप डायग्राम में देखें तो वुडन ब्लॉक एक्चुअल में ऐसे तैरेगा, लेकिन क्वेश्चन है हम ऊपर से और कितना एक ब्लॉक रखें, कितने वजन का ब्लॉक रखें ताकि ये जो मेन वुड ब्लॉक था वो जस्ट सिंक हो, जस्ट सिंक हो मतलब वो पूरा का पूरा सिंक हो जाएगा नीचे की तरफ और ब्लॉक ऊपर रह जाएगा। सो ये भी सम कोई बहुत डिफिकल्ट सा नहीं है। सबसे पहली बात, हमें जो मास दिया हुआ है वुड का वो 120 केजी है और जो डेंसिटी दिया हुआ है वुड का वो जो है वो 600 केजी है, केजी पर मीटर क्यूब है। सो इससे हम वॉल्यूम निकाल सकते हैं कि वुड का वॉल्यूम कितना है, इन शॉर्ट इसका वॉल्यूम कितना है। So volume of wood is obviously mass upon density. अब ये क्यों? Because density is mass upon volume. अब मास दिया है, डेंसिटी दिया है, वैल्यू पुटअप करेंगे 120 बाई 600, एग्जैक्टली आंसर आएगा 0.2 मीटर क्यूब। नाउ यहाँ पर कॉन्सेप्ट आएगा, when wood just sinks due to wood plus block. Actual में ये वुड सिंक हुआ है, लेकिन जो टोटल वेट है वो तो वुड का भी और ब्लॉक का भी है, जिसके वजह से सिर्फ वुड सिंक हुआ है, ये आपको याद रखना है। इसीलिए, और अब फिलहाल वो इक्विलिब्रियम में, देखिए जब आप देखोगे कि अभी फिलहाल वो जस्ट सिंक हुआ है लेकिन अब वो इक्विलिब्रियम है ना, वो नीचे जा रहे हैं ना वो ऊपर आ रहे हैं, मतलब वो इक्विलिब्रियम है। इसका मतलब है weight of wood plus block is equal to Byouncy due to water. अब वेट में मास इंटू ग्रेविटी, लेकिन मास तो दोनों के आएँगे, मास ऑफ वुड भी आएगा और एक्स, एक्स मतलब ये जो अननोन ब्लॉक है ऊपर की तरफ उसका mass, block mass is x into gravity. अब buoyancy of water, so that is rho V G, density of water into volume. जब आप लोगे तो एग्जैक्टली आपको उतना ही वॉल्यूम लेना है जितना बॉडी का इनसाइड वॉल्यूम है। बॉडी जो है ये दोनों मिला के उसमें से सिर्फ एक ही बॉडी है जो इनसाइड है लिक्विड के, तो उसका ही वॉल्यूम आएगा, volume of wood into gravity. अब जी जी कैंसिल हो जाएगा, M W plus X is equal to thousand into zero point two. क्यों ऐसा? बिकॉज एम डब्ल्यू तो है ही, एक्स तो है ही, डेंसिटी ऑफ वाटर 1000 होता है ये हमें पता है, और वॉल्यूम ऑफ वुड आप यहाँ से लोगे दैट इज 0.2।
सो अब ये हो जाएगा 120 plus x is equal to 200। So x मिलेगा आपको 80 के जी, 80 के जी, मतलब 80 के जी का वेट अगर आप ऊपर से रखते हो तो वो ब्लॉक जस्ट सिंक हो जाएगा। आपका आंसर है ए, एग्जैक्टली। सो ये भी अगर आपको कॉन्सेप्ट्स पता है तो आप बहुत आसानी से इस सम को कर सकते हो। अब हम जाएंगे इससे थोड़ा एक नेक्स्ट लेवल सम के ऊपर, ठीक है। सो आप जस्ट ध्यान दीजिएगा। ओके, जस्ट पे अटेंशन, यहाँ पर आपने ध्यान देना है। क्वेश्चन है an adulterated sample of milk. Adulterated sample of milk का मतलब होता है दूध का मिलावट वाला जो सैंपल है, मतलब उसके अंदर पानी होगा। मिलावट तो दूध में हम पानी का ही करते हैं। सो दूध, लेकिन उसके अंदर पानी की भी मिलावट है। Has a density 1032 kilogram per meter cube, while pure milk has a density of 1080 kilogram per meter cube, मतलब प्योर मिल्क का डेंसिटी ज़्यादा होता है। Then the volume of the pure milk in a sample of 10 liters of adulterated milk is. So अगर एडल्ट्रेटेड मतलब मिलावट वाले दूध का अगर डेंसिटी 1032 किलोग्राम पर मीटर क्यूब है और प्योर मिल्क का अगर डेंसिटी 1080 किलोग्राम पर मीटर क्यूब है, तो अगर एडल्ट्रेटेड मिल्क हमारे पास 10 लीटर है तो उसमें प्योर मिल्क की क्वांटिटी कितनी होगी, ये हमारे लिए सवाल है। सो ये ट्रिकी क्वेश्चन लगता है, लेकिन ये सिंपल क्वेश्चन है। अगर आप गौर से देखो, हम सबसे पहले कुछ चीज़ें करेंगे यहाँ पर। तो सबसे पहले हमें पता है दैट अगर आप सम की तरफ प्योर पूरी तरीके से ध्यान दो, so volume of adulterated milk is 10 litre. अब लीटर जो होता है, जैसे कि आपको पता है, लीटर का अगर आप मीटर क्यूब में कन्वर्जन करो, so 1000 litres is 1 metre cube. So इसीलिए लीटर को जब मीटर क्यूब में कन्वर्ट करेंगे so ten raise to minus three आएगा। इसलिए volume of the adulterated milk is ten raise to minus two, correct. ये तो हमें समझ में आ रहा है। अब थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे हम। वॉल्यूम ऑफ द प्योर जो लिक्विड है 10 लीटर में, वो हमें फाइंड आउट करना है। डेंसिटी ऑफ एडल्ट्रेटेड हमें पता है, डेंसिटी ऑफ प्योर लिक्विड या फिर प्योर मिल्क वो भी हमें पता है। अब हम देखेंगे, सबसे पहले हम निकालेंगे कि कितना मास है एडल्ट्रेटेड मिल्क का। So mass is nothing but density into volume. So density तो हमें पता है, वॉल्यूम भी हमें जो है वो पता है कि ten raise to minus two है। सो ये दोनों वैल्यू से हमें पता चलेगा कि टोटल जो 10 लीटर में 10 लीटर के मिल्क का जो एडल्ट्रेटेड मिल्क है, मिलावट वाला मिल्क है, उसका वजन कितना है। सो ये आपको पिन अप करके रखना है यहाँ पर that this is 10.32 K जी। ये 10 लीटर मिलावट वाले दूध का टोटल वजन है, ठीक है। ओके, अब हम देखेंगे what is उसके अंदर के प्योर मिल्क का कितना मास है। So mass is equal to density into volume. Density तो हमें पता है 1080 है, लेकिन हमें वॉल्यूम नहीं पता है ना। सो 1080 इंटू वीपी, वही तो फाइंड आउट करना है। अब हम देखेंगे आगे, पे अटेंशन।
अब हम देखेंगे कि इसके अंदर पानी कितना गया है। ऑब्वियसली पानी कितना गया है कैसे पता चलेगा कि मिलावट वाले दूध का टोटल वजन में से अगर हमने प्योर वाले दूध का वजन माइनस कर दिया तो हमें मिलेगा कि कितना पानी है। सपोज मिलावट के साथ पानी का दूध का जो वजन है, मिलावट के साथ अगर वो सपोज है 100 किलो सपोज, लेकिन प्योर दूध जो है उसके अंदर वो 90 किलो ही है, तो फिर मैं बोलूँगा पानी कितना किलो डाला है, ऑब्वियसली आप बोलेंगे सर 10 किलो डाला है। सो यही लॉजिक यहाँ पर भी चलेगा। Mass of the water added is adulterated mass minus pure mass. So अगर ऐसा ही है, सो दूसरे तरीके से इसी इक्वेशन को अगर हम देखते हैं कि mass of the water added, but mass का तो फॉर्मूला डेंसिटी इंटू वॉल्यूम भी होता है, so density of water into volume of water. अगर ऐसा ही है, सो अगर दोनों के एल एच एस सेम है तो दोनों के आर एच एस के इक्वेशंस को हम करेंगे equate. So density of water into volume of water is equal to difference in the masses of the adulterated and pure milk in the 10 litre volume. अगर ऐसा ही है, so as we know that density of water is 1000 kilogram per metre cube, कितना पानी का वॉल्यूम होगा? ऑब्वियसली एडल्ट्रेटेड मिल्क में से प्योर मिल्क अगर माइनस करेंगे तो उतना पानी होगा, वो वॉल्यूम भी वैसे ही आएगा। अब आगे अगर हम बढ़ते हैं, so M A minus M P, so जो एम ए है उसका वैल्यू तो हमको यहाँ से ही मिला था 10.32, और एम पी का जो वैल्यू वो हम ये डालेंगे 1080 वी पी। अगर ऐसा ही है, सो ऑब्वियसली 1000 वी ए के साथ मल्टीप्लाई अगर होता है, मतलब हम ब्रैकेट मल्टीप्लाई मल्टीप्लिकेशन करेंगे, so 1000 into V A, but V A हमें मालूम है, वी ए का आंसर तो ten raise to minus two है, so it is 1000 into ten raise to minus two minus thousand into V P is equal to ten point thirty two minus one zero eight zero V P. अगर आप आगे इसको सॉल्व करते हो, सारे वी पी और इधर उधर कर देते हो, तो एट द एंड आपको मिलेगा कैलकुलेशन जैसे कि किया हुआ है, eighty V P zero point thirty two, so V P zero point thirty two divide by eighty, आपको आंसर मिलेगा four into ten raise to minus three metre cube. इसका आंसर आपको आएगा four into ten raise to minus three metre cube. But remember वो तो ten raise to minus three metre cube तो लीटर है, सो जिसकी वजह से आपका फाइनल आंसर बनेगा 4 लीटर, जो कि यहाँ पर है डी। सो आपके इस सवाल का आंसर है कि 10 लीटर पानी में 4 लीटर की मिलावट की गई है। आपका ये जो सम है उसका जो फाइनल आंसर है वो रहेगा it is 4 litre. In short आज का जो लेक्चर था उसके अंदर हमने ये सीखा कि किस तरीके से Archimedes Principle को स्टडी किया जाता है, किस तरीके से Byouncy फोर्स का फॉर्मूला बनता है, फिर फ्लोटेशंस के जो रूल है डेंसिटी वाइज उसको हमने स्टडी किया, फिर हमने अलग-अलग सम्स के जरिए उसको समझने की कोशिश भी की। सो होपफुली आपको ये वीडियो अच्छे से समझा होगा, आप इसको और एक बार देख सुन के अच्छे से रिवाइज कर लेना और अगले लेक्चर में जब हम मिलेंगे तो इसके साथ अपडेटेड रहना। Thank you so much.